दोस्तों बात करें तो Nothing Phone 3A, 3A Pro यहाँ पर आचुके और एक बात बताओ इनके अंदर, यहाँ पे दौनों फोन बहुत ही जादा स्मिलर है यहाँ नेकी दौनों के अंदर जो मेजर डिफरेंस आता है, वो आता है 3X के पेरिस्कोप जूम लेंस का जो आपको से 3A Pro में देखने को मिलता है, और यह Sony के LYT600 sensor के साथ है, जो आम तोर पे फ्लेक्शिप फोन को बहुत ही जादा आइडेंटिकल रखकर इसके साथ ही डबेवे चारजर नहीं है, और हाँ यहाँ यहाँ पर आपको IP64 की ही रेटिंग देखने को मिलती है ओवराल बात की जाए, तो डीसेंट फोन उन्होंने बनाया है, और यहाँ पर इस फोन के अंदर आपको तीन साल तक के Android के अपडेट तो 6-year के security patch वाले अपडेट देखने को मिलेंगे ओवराल बात कारें तो फोन इन्होंने इंटरस्टिंग मनाया है, देखा जाए तो फोन 3A की कीमत लगब 25,000 रुपे और दो हजार रुपे अगर आप डिसकाउंट ले ले और अगर आपको 22,000 में मिल जाए तो एक डीसेंट बाइं हाँ पर लग सकता है, हाला कि 3A प्रो मे में ही मेजर इडिफरेंस देखने को मिलता है, लेकिन हाँ नथिंग को देखा जाए तो काफी अच्छी हाइप इनोने क्रेट कर ली, और सबसे बड़ी बात है कि आईपून 16E के कुछी बाइन के बाद इस फोन को लांच किया गया, यानि कि आप समझ सकते हैं कि Apple वाले कई मार्केटिंग टॉप नॉच रखते हैं और अपने प्रोट की हाइप आज यह समय में Apple से भी जादा कर देते हैं, जो कि surprising चीज़ है, हाला कि हाइप मार्केटिंग तो एक हद तक सही है, लेकिन end-to-end यह डिसाइड करता कि product कैसा है, लास्ट येर का अगर मैं एक example नूँ त स्पेसिफिकेशन सही थी, लेकिंगे software में bugs बहुत जादा थे, धीरे धीरे चीज़े resolve हुई, फिर phone 2 आये काफी refined दा, लेकिन अपनी महेंगी pricing के कारण अपने आपको market में survive नहीं कर पाया, इसके साथ ही बात करते हो, nothing phone 2A ने अच्छा किया, CMA phone 1 ने अच्छा perform किया, और 3A वाला phone यहां पर काफी अच्छा perform कर सकता है, 3A pro का देखना पड़ेगा कि exactly वा market में किस तरीके सब perform करते हैं, और किते लोग होते हैं, इसके periscope वाले camera के लिए यहां पर जाना पसंद करते हैं, तो यह यह भी एक सीज़ रहेगी, इसके साथ ही बात कर तो यहां पर Apple ने अपने नए laptops को नाउस करते हैं, जो कि MacBook Air है M4 चिप के साथ और इनकी कीमा 99,000 रुपी से शुरू होती है, जो कि एक सिंपल सी बात बता रहो, एक लाख रुपे के अंदर आपको 16GB की RAM दे रहे हैं और 256GB स्टोरेज दे रहे हैं, जो कि बहुत ही जादा सही और बहुत ही जा वाला मॉडल लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, इसके बार में मैं एक वीडियो बनाऊगा अपने में चैनल पर तो उसका वेट कर सकते हैं, लेकिन ओवरल बाग करें, तो यहाँ पर आपल ने काफी इंटरस्टिं प्रोड़क्ट बनाए हैं, और MacBook Air चल जाएगा, खाल लिटरली AI क अपने एक LLM भी चला सकते हैं, खैर यह बहुत ही जाद प्रोफेशनल और बहुत ही जाद नीश मार्केट के लिए होता है, हाला कि आम जनता के लिए MacBook Air M4 चिप के साथ एक बहुत ही सॉलिड ऑप्शन बना सकता है, 13 इंच का MacBook Air M4, 99,000 रुपीस में एक से कम लगती है, तो 1TB के external SSD अगर आप ले लेंगे तो एक बेटर चीज रही है, इसके साथ ही बात करें तो M3 iPads को भी इंट्रिद्यूस के iPad Air के होगी, और overall कई सारी चीज़ें यहाँ पर Apple यहाँ पर कर रहा है, इंटरस्टिंगली बात करें तो इस हफते एक और इंटरस् इंवाल्ड है, जो अप शाओमी कमपनी से हाँ पर अलग हो चुक है, और basically यह वो लोकते जन्हों ने शाओमी कमपनी के TV division को setup किया था, शाओमी के TV को इंडिया में लाए तो इंडिया में एक शाओमी कमपनी अपने TV के लिए काफी जानी है, तो number one, smart TV maker हम कह सकते है, in terms of volume, लेकिन एक बात है, कि जो Lumio कमपनी है यह भी अपने TV बिल्ड करें और इसका जो प्रोड़क्ट होता कुछाथ कुछी दिनों में देखने को मिल सकता है, जोकि Amazon के साथ exclusive होगा, लेकिन एक बात है, इसके अंदर कोई भी Chinese कमपनी की backing नहीं है, यह दूसरी चीज़, कोई भी रिब्रांट्मिंग करना नहीं आती, तो वो एक प्रेस पॉइंट है, हाला कि देखेंगे Lumio कमपनी के जो TV होते हैं मार्केट में किस तरीके साथ और किस तरीके साथ परफॉर्म करते हैं, क्योंकि Smart TV वाला मार्केट बजए TV के साथ बहुत जादा गरम है, लेकिन देखना ह अगर एक अच्छा प्रोडेक्ट मार्केट में है, क्योंकि अभी भी देखा तो एक अच्छे प्रोडेक्ट की जो कमी है न वो यहां पर अभी भी है मार्केट के अंदर, इसके साथ ही बात करें तो यहां पर आपकी EV-related बहुत अच्छी news है, अगर आप लोगों पता है कि इंडिया में एक सूपर बाइक स्टाट अप नहीं जिसके नाम है अल्टर वॉलेट जो की अपनी इलेक्रिक सूपर बाइक के लिए जाना जाता है, इसके साथ ही यहां पर उन्होंने अल्टर वॉलेट में डिसाइड किया कि अपन स्कूटर काटिगरी में भी उतरहेंगे और यहां पर उन्होंने Tesseract नाम का scooter होता रहा है और देखा जाये तो उसकी specification बहुत ही जादा solid है और design-wise भी देखा तो बहुत ही जादा cool लगता है और देख्या से लगता है कि Ather और simple से एक better product with better range, better speed आपको देखने को मिलेगा जिसके बात करें तो उसके नारा को 6 kWh की battery है 261 km की IDC range है realistic IDC range इसकी 75% आप कर लेगा उतनी देखने को मिलेगी यह एक मेरा personal experience है standard है सभी electric scooter की use करने के बाद मैं बता रहा हूँ 0.75 से multiply कर देना उसके आसपास की realistic range होगी यहां पर इसके साथ यह बात करें तो 0 to 60 जाते है 2.9 सेकिंड में यहां पर dual channel ABS है traction control देखने को मिलेगा 34 liter का boot space है यहां पर radar sentine technology दे रखी है front और back में इसके साथी dash cam दे रखा है आगे और पीछे और ऐसे काफी सारे कमाल की feature है इसके साथ ही इस product की जो base model की price अलबक शुरू होती है वो शुरू होती है यहां पर 1,45,000 से और यहां पर 1,20,000 रूपीज इनीचली पहले 10,000 buyers को मिलेगा हाला कि यह scooter अभी market पर available नहीं होगा यह electric scooter अगले साल 2026 में आगा और base model में आप तक वर 3,5-3 kWh की battery expect कर सकते हैं और जो 6 kWh वाला model होगा उसकी गिमत यहां पर थोड़ी सी जाद रहेगी हाला कि देखा जाए तो market में सो Ola killer का था है क्योंकि Ola ने भी S1 Pro Plus निकाली थी जिसमें 320 km की range promise करी थी वो product तो June के महीने में आएगा इनका product अगले साल आएगा लेकिन एक काफी solid और strong electric scooter आ रहा है और मैं आपको बता सकता हूँ कि इस तरीगे से marketing पर competition बढ़ता है तो बाकी सारी companies को भी काम करना पड़ता है उमीद करते हैं कि Ather वाले अपने एक high range के साथ एक scooter यहाँ पर निकाले simple one way है यहाँ पर और एक अच्छी बात आपको बता सकता हूँ इंडिया में जो सस्ते Chinese rebranded electric scooter देना उसका जमाना खतम होने वाला है और अब इंडियन companies आएगी इंडिया के साथ से better product पनाएगी और ऐसी technology डालेगी जो global level पर आप लोग ने कभी scooters में देखी नहीं होगी और यह scooters यह जो product होंगे global level पर ship होंगे तो आर एंडिया देखा तो इसकी इंडिया में बहुत ही जापे जादा हो रही है तो यह भी एक बात है इदर तो देखा तो यार यह थी कुछ सबते की interesting tech news सोच आपको इस podcast ने से के वारे में बात करते हैं थेंक्यू अबने रहने के लिए आपको बज़ता अपने next podcast के अंदर गुडबाए